आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा। मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी लोग इस एग्जाम पे बहुत ही अच्छे स्कोर करेंगे और मेंस के लिए क्वालिफाई करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो पे अपन discuss करने वाले हैं MPPSC 2020 का एग्जाम कब हुआ था, आज हुआ था, उसकी answer key के बारे में discuss करने वाले हैं। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो पे मैंने कंप्लीट डिस्कशन किया है और उसके सही आंसर को भी बताया है। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं ना, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ ना तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, discuss करते हैं MPPSC 2020 के answer key के बारे पे। क्वेश्चन नंबर वन है, इस क्वेश्चन पे क्या बोला था, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो ऑप्शन नंबर वन पे क्या है था, भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन के बराबर वेतन प्रदान किया जाता है, ये सही है। भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल पद ग्रहण करने की तारीख से छः वर्ष की अवधि या फिर पैंसठ वर्ष की अवधि तक होता है, जो भी पहले आता है, तो ये भी यहाँ पे सही रहेगा। एक चुनाव आयुक्त किसी भी समय मुख्य चुनाव आयुक्त को संबोधित करके अपना पद त्याग दे सकते हैं, ये यहाँ पे गलत रहेगा। तो कौन कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेंगे। कौन से ऑप्शन पे दिया है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया था कि भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की किस सूची एवं प्रविष्ट का संबंध राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन क्षेत्र से है। तो मैं आपको बता दूं, इसके दो आंसर सही रहेंगे, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पे दोनों आंसर आपके करेक्ट रहेंगे। लेकिन आपको देखना ये है कि जब आपके answer key आएगी ना, तो आप उसमें मिलान कर सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन आपके सही है। तो यदि आपने ए या फिर सी को करेक्ट किया है ना, तो आप अपने आंसर को सही मान सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया, तो कब किया गया था, एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानबे। ये क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे क्या पूछा गया था, दो से अधिक राज्यों के लिए एक संयुक्त राज्य लोक सेवा की स्थापना की जा सकती है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेंगे, ठीक है ना। यदि आप आपने ऑप्शन नंबर सी को करेक्ट किया है तो आपका आंसर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि किस प्रावधान के अंतर्गत मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। तो किस प्रावधान के अंतर्गत किया गया था, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के धारा 118 थ्री के अंतर्गत किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। यदि आपने ऑप्शन नंबर बी को चूज किया है तो आपका आंसर यहाँ पे करेक्ट रहेगा, ठीक है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आया था कि 19वीं सदी के मध्य भारतीय राष्ट्रवाद भ्रूणावस्था में था, इस तत्व को मानने वाले पहले इतिहासकार थे। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर रहेगा डॉक्टर आर सी मजूमदार और doctor S N Sen. Option number A इसका राइट आंसर रहेगा। यदि आपने ऑप्शन नंबर ए को करेक्ट किया है तो आपका आंसर यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में लंदन में प्रकाशित समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता कौन थे जिन्होंने लिखा है उत्तरी भारत गोरे आदमी की गाड़ी को कोई भी मित्रपूर्वक दृष्टि से नहीं देखता है। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपने क्या क्लिक किया है? तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? डब्ल्यू एच रसल ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है ना। आप इसे मिलान कर लीजिए, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बोला है कि भारत की आत्मनिर्भर समाज व्यवस्था का वर्णन करते हुए किसने कहा है कि भारत की ग्राम्य व्यवस्था छोटे-छोटे गणतंत्र है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? चार्ल्स मेटकॉफ, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए इसका, इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1956 के राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा कितने राज्य और संघीय क्षेत्रों की स्थापना की गई? तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे 14 राज्य और 6 संघीय क्षेत्र की स्थापना यहाँ पे की गई थी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रियासतों के शासकों के विशेष अधिकारों और प्रिवी पेशों की समाप्ति की गई, तो कब की गई थी? 1971 पे की गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। यदि आपने ऑप्शन नंबर डी को चूज किया है तो आपका आंसर यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेनेटिक कोड की विशेषताएं होती हैं। तो यहाँ पे आप इसे रीड कर सकते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, ये प्रायः सार्वत्रिक होते हैं, तो ये सही है। ये 3 न्यूक्लियोटाइड कारकों का बना होता है जो 20 अमीनो अम्लों के संगत होता है, ये यहाँ पे सही है। ये अंतर्तीव्र गैर स्पष्ट एवं कोमो रहित होता है, ये यहाँ पे सही है। और इसमें चौथे कथन पे बोला है इनमें से एक प्रारंभन एवं एक समापन कोडोन होता है, तो इसका यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि उपरोक्त सभी कथन यहाँ पे सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बोला गया था कि राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान कहाँ पे स्थित है। इजी क्वेश्चन था और इसका राइट आंसर क्या होगा, पुणे पे था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि भारत किस देश के साथ नीली अर्थव्यवस्था यानी कि समुद्री संसाधन पर सतत विकास हेतु साझेदारी के लिए एक टास्क फोर्स का निर्माण किया है, तो किसके साथ किया है, नॉर्वे के साथ किया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम की नीलम एवं अल्फांसो के मध्य क्रॉस से किस संकर किस्म के फल का विकास होता है? तो दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन आया था, आपने सुना भी होगा। अल्फांसो आम कहाँ की जीआई टैग है? महाराष्ट्र का जीआई टैग है, जो कहाँ पे पाया जाता है? रत्ना में पाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। एक बार इस क्वेश्चन को फिर से रिपीट कर देते हैं। क्वेश्चन पे क्या बोला था? आम की नील, नीलम एवं अल्फांसो के मध्य क्रॉस से किस संकर किस्म के फल का विकास होता है? तो किसका विकास होता है? रत्ना का विकास होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। करंट अफेयर की न्यूज़ थी, आपने जरूर देखी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की जननी सुरक्षा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? माता एवं शिशु की मृत्यु दर को कम करना। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कवि बाल कवि वैरागी का वास्तविक नाम क्या है? तो मैं आपको बता दूं, राष्ट्रीय कवि बाल कवि वैरागी का वास्तविक नाम है Nandram Das. Option number D यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। यदि आपने ऑप्शन नंबर डी को चूज किया है तो आपका आंसर यहाँ पे करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सात सागर नौ नारायण चौरासी महादेव की परिक्रमा मध्य प्रदेश के किस शहर में संपन्न होती है? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन आया था और इसका राइट आंसर रहेगा उज्जैन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा भोज के किस कवि ने जैन धर्म को अपना लिया था? तो किसने अपना लिया था? धनपाल ने अपना लिया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। इजी क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल सांची का प्राचीन नाम क्या था? तो किस क्या नाम था? काकड़म इसका प्राचीन नाम था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि तांतिया भील का वास्तविक नाम क्या था? तो क्या नाम था? टाटिया। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बोला गया है कि किस संगठन ने व्योमित्र नाम के भारतीय रोबोट को विकसित किया है? तो बहुत ईजी क्वेश्चन आया है और आपने इसे पढ़ा भी होगा, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? इसरो। इसरो ने व्योमित्र नाम के भारतीय रोबोट को विकसित किया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गार्टनर के अनुसार चार चरण प्राथमिकता मॉडल या क्रम में विकसित किया जाता है। तो आपको बताना है कि गार्टनर के अनुसार चार चरण प्राथमिकता मॉडल किस क्रम में विकसित किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले सूचना आती है, इसके बाद परिवर्तन आता है, इसके बाद सहभागिता आती है और इसके बाद लेन देन आता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सामाजिक नेटवर्क के रूप में प्रतिनिधित्व किया जाता है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? एक सामाजिक नेटवर्क के रूप में ग्राफ को प्रतिनिधित्व किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I P V six protocol I P पते को परिभाषित करते हैं। तो यहाँ पे क्या रहेगा इसका राइट आंसर? 128 बिट को परिभाषित करता है। क्या करता है? 128 बिट को परिभाषित करता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया था कि वरीयताओं को एकत्रित करके उपयोगकर्ता के हितों के बारे में स्वचालित पूर्वानुमान की विधि क्या कहलाती है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? सोशल लक्ष्यीकरण। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। आप किसी भी सोशल मीडिया का यूज करते हैं ना, तो वहाँ पे एड्स आते हैं, तो उस एड्स के थ्रू आपको क्या किया जाता है? सोशल रूप से लक्ष्यीकरण किया जाता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या दस की वृद्धि न्यूनतम रही है? तो आपको बताना है कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि न्यूनतम रही। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? नागालैंड। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्वरक उद्योग के लिए कौन सा कच्चा माल नहीं है? तो उर्वरक उद्योग में क्या क्या यूज होता है? जिप्सम होता है, ठीक है ना, और यहाँ पे नेप्थलीन का यूज भी होता है, जिसे नेप्था यहाँ पे लिख दिया गया है, और सल्फर का यूज तो होता ही है। तो यहाँ पे यहाँ पे तीन ऑप्शन जो है तो यहाँ पे उर्वरक का यूज करते हैं, लेकिन ऑप्शन पे क्या पूछा था? निम्नलिखित में से उर्वरक उद्योग में कच्चा माल नहीं है, तो किसका उपयोग नहीं किया जाता है? कास्टिक सोडा का उपयोग नहीं किया जाता है उर्वरक पे। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आपसे पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन गलत है। आप सभी लोग जानते होंगे कि किलिमंजारो पर्वत जो है तो अफ्रीका महाद्वीप पे है, सही है। माउंट मैकले पर्वत जो है तो उत्तरी अमेरिका पे है, ये भी सही है। एकान गोवा जो है तो दक्षिणी अमेरिका पे है, ये भी यहाँ पे सही है। लेकिन बात आती है एल्ब्रुस जो कि एशिया यहाँ पे लिखा है, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे एशिया और यूरोप, यहाँ पे एशिया और यूरोप दोनों आता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे सिर्फ एशिया लिख दिया ना, इसकी वजह से ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे गलत रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आपको क्रम से बताना है। आपको बताना है कि वाणिज्यिक दूध उत्पादन कहाँ पे होता है। तो मैं आपको बता दूं वाणिज्यिक दूध उत्पादन जो है तो डेनमार्क पे होता है। तो आप सभी लोग क्रम को ध्यान रखते चलिएगा। वाणिज्यिक अन्न उत्पादन कहाँ पे होता है? अर्जेंटीना पे होता है। बागवानी कृषि कहाँ पे होती है? ये होती है मलेशिया पे। और फल का उत्पादन कहाँ पे होता है? फ्रांस पे होता है। तो आप सभी लोग देख लीजिए, जैसे दुग्ध का उत्पादन मैंने बताया था कहाँ पे होता है? डेनमार्क पे होता है। तो एक आ जाएगा तीन। इसके बाद अन्न उत्पादन कहाँ पे होता है? अर्जेंटीना पे होता है। तो बी की जगह यहाँ पे आ जाएगा एक। और बागवती कृषि कहाँ पे होती है? मलेशिया पे होती है। तो यहाँ पे सी की जगह क्या आ जाएगा? चार, और डी की जगह आ जाएगा टू। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बोला है कि भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पवन ऊर्जा की विकास दर संभावनाएं अधिक हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Tamil Nadu and Gujarat. Option number C इसका राइट आंसर होगा। आपने पढ़ा भी होगा जो पवन ऊर्जा के अधिकतर प्लांट है ना गुजरात पे ही हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था, इसका उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर रहेगा बुद्ध घोष की समंत पसादिका पे। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी कौन सी थी? तो मैं आपको बता दूं छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या थी? अरूर थी। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मसीर ए आलमगिरी किसकी रचना है? तो मैं आपको बता दूं मसर ए आलमगिरी किसकी रचना है? सकी मुस्तैद खां की है। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आपसे पूछा गया है कि मध्यकालीन भारतीय इतिहास में पन्ही अथवा उपनाय का उल्लेख किस संदर्भ में किया गया है? तो आपने पन्ही यहाँ पे लिखा है तो आपने समझ ही गए होंगे यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? जूता होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी? देवेंद्र नाथ टैगोर जी ने की थी। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। एक बार इस क्वेश्चन को फिर से देखते हैं। क्वेश्चन पे क्या पूछा था? आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो किसने की थी? देवेंद्र नाथ टैगोर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया था कि मध्य प्रदेश के निम्नांकित राज्यपालों में से कौन हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे हैं? तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर क्या होगा? Doctor Bhagwat Dayal Sharma. Option number D इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के निम्नांकित मुख्यमंत्रियों में से कौन मध्य प्रदेश विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष के पद पर नहीं रहे हैं? तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो मैं आपको बता दूं दिग्विजय सिंह और मोतीलाल वोरा यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश विधानसभा की कार्यवाही का क्रम आपको बताना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या आएगा? तो सबसे पहले यहाँ पे आएगा राज्यपाल का अभिभाषण, यानी कि टू आ जाएगा सबसे पहले। इसके बाद क्या आएगा?
शपथ या प्रतिज्ञान, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सॉरी यहाँ पे थ्री आ जाएगा और इसके यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसके बाद वन आएगा निधन संबंधी उल्लेख, तो यहाँ पे वन आ जाएगा और इसके बाद फोर्थ आ जाएगा, यानी कि टू थ्री वन फोर इसका क्रम सही रहेगा। कौन से ऑप्शन पे दिया है? ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के निम्नांकित मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्तियों में से कौन भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नहीं रहे हैं? तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो सकता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा न्यायमूर्ति S K Jha. Option number C इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि मध्य प्रदेश में नगर पालिकाओं में अनुसूचित जनजातियों हेतु स्थानों के आरक्षण का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो मैं आपको बता दूं 243 द फर्स्ट के अंतर्गत किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन किस वर्ष किया गया था? तो कब किया गया था? 1930 पे किया गया था। ऑप्शन नंबर वन इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि संविधान सभा के प्रथम मनोनीत उपसभापति कौन थे? तो कौन थे? एच सी मुखर्जी थे। ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अभिव्यक्ति भारत के संविधान अनुच्छेद 108 के अंतर्गत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आयोजित करने की सूचना संबंध में उचित है? तो कौन सा है? राष्ट्रपति के आशय से है। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 24 के अंतर्गत जोखिमपूर्ण कार्यों से संबंधित कारखानों में बालकों के नियोजन को निषेध करता है, ऐसा कौन सा निषेध है? तो कौन सा निषेध है? पूर्ण निषेध है। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है? तो मैं आपको बता दूं, किसी भी पिरामिड में ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। कैसा होता है? सीधा होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट एमएसजी का उपयोग किया जाता है, तो किस लिए किया जाता है? भोजन को सुरक्षित रखने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपदा प्रबंधन एक्ट बनाया गया था, तो कब बनाया गया था? सन 2005 में बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित है? तो कौन सी बीमारी संबंधित है? मार्स जो है तो ये भी संबंधित है, सार्स जो है तो ये भी कोरोना वायरस से संबंधित है, कोविड नाइन्टीन तो आप सभी लोग जानते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बोला है कि एक प्रकार की माध्यमिक मेमोरी नहीं है। आपको बताना है कि इनमें से कौन माध्यमिक मेमोरी नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? रैम, यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये जो है तो द्वितीयक मेमोरी है। और क्वेश्चन पे क्या बोला था? माध्यमिक मेमोरी की बात की थी। तो solid state drive, hard disk और यूएसबी पेन ड्राइव जो है तो माध्यमिक मेमोरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सएमएल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एक्सएमएल का फुल फॉर्म होता है extendable markup language. Option number B इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोवेव में विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं जिनकी आवृत्ति सीमा है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे चारों ऑप्शन यहाँ पे गलत दिए गए हैं। यदि आपने कोई भी ऑप्शन टिक किया ना तो आपको यहाँ पे सही माना जाएगा। तो मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। आपने जो भी टिक किया है ना तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि ब्लोफिश एक प्रकार का है। तो मैं आपको बता दूं जो ब्लोफिश होता है सममित एनक्रिप्ट एल्गोरिथम होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया था कि रोबोटिक्स के संदर्भ में पोमा का मतलब क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं पोमा का मतलब क्या होता है, P for programmable, U for universal, M for machine, for assembly होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। यदि आपने ऑप्शन नंबर सी को टिक किया है तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक लिंग अनुपात है? तो किस जिले पे है? बालाघाट अलीराजपुर पे है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। यदि यहाँ पे अलीराजपुर भी होता ना तो अलीराजपुर भी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे पूछा गया था कि मध्य प्रदेश फसल विकास दर वर्ष 2016-17 में कितना था? तो मैं आपको बता दूं कितना था, चौंतीस दशमलव वन फोर परसेंट था। कौन से ऑप्शन पे दिया है? ऑप्शन नंबर डी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा खनिज सिर्फ मध्य प्रदेश में पाया जाता है? तो इजी क्वेश्चन आया था और इसका राइट आंसर क्या होगा? हीरा। मध्य प्रदेश जो है तो हीरे के लिए फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश जनजातीय संग्रहालय किस शहर में स्थित है? तो मैं आपको बता दूं कहाँ पे स्थित है, भोपाल पे स्थित है। आपने सुना ही होगा इंदिरा गांधी जनजातीय संग्रहालय कहाँ पे स्थित है? भोपाल पे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन पे पूछा गया था कि आकांक्षा योजना किससे संबंधित है? तो मैं आपको बता दूं आकांक्षा योजना किससे संबंधित है? अनुसूचित जनजाति वाले छात्रों के लिए प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाओं हेतु तो कोचिंग देने से है। ऑप्शन नंबर वन इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पन्ना जिला किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो किसके लिए फेमस है? हीरे के लिए फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबल नहर सिंचाई परियोजना किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? यमुना बेसिन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो किस नदी पर स्थित है? ताप्ती नदी पर, सॉरी चंबल नदी पर स्थित है। एक बार इस क्वेश्चन को फिर से रिपीट करते हैं। क्वेश्चन पे क्या बोला है? जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो किस नदी पर स्थित है? चंबल कोटा पे स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। और जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना किस राज्य पे है? राजस्थान राज्य पे है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल है गेहूं। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी फसल व्यापारिक नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सी फसल जो है तो व्यापारिक नहीं है। तो गन्ना जो है तो व्यापारिक फसल है, कपास जो है तो व्यापारिक फसल है, केला भी एक तरह से व्यापारिक फसल है, लेकिन बाजरा जो है तो अनाज फसल है। तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि ऐसे कौन से प्रधानमंत्री थे जो विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री भी थे। तो सबसे पहले बात आती है पी सी नरसिम्हा राव की। तो ये कहाँ के थे? आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। मोरारजी देसाई कहाँ के थे? बम्बई के मुख्यमंत्री थे। एच डी देवगौड़ा कहाँ के थे? कर्नाटक के मुख्यमंत्री थे। चरण सिंह कहाँ के थे? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। तो आप सभी लोग देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में किस प्रकार के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है। तो किस प्रकार के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है? तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति की जा सकती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा और ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे गलत आंसर रहेगा, ठीक है ना। आप इसके इंग्लिश को देख सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बताना है कि जनवरी 2020 तक निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी महारत्न की श्रेणी में नहीं आती है। तो यहाँ पे काफ़ी बड़ा क्वेश्चन लिखा है जिसे मैं आपको बता देता हूँ। तो क्वेश्चन पे क्या पूछा था, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय सार्वजनिक उद्यम यानी कि सीपीएसई भारत सरकार के लोक उद्यम विभाग द्वारा सूचीबद्ध जनवरी 2020 तक महारत्न की श्रेणी में नहीं है। तो ऐसी कौन सी कंपनी है जो महारत्न की श्रेणी में नहीं है? भारत हेवी इलेक्ट्रिकल है, कोल इंडिया लिमिटेड है, इंडिया ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ये भी है, लेकिन ऑयल इंडिया लिमिटेड जो है तो ये महारत्न की श्रेणी पे नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय क्षेत्र के मूल्यांकन समिति सह अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे चारों ऑप्शन गलत दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए के सही होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैर बैंकीय वित्तीय कंपनी यानी कि एनबीएफसी के लिए लोकपाल योजना 2018 को किस दिनांक को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रभावी रूप से पेश किया गया था? तो कब पेश किया किया गया था? तेईस फरवरी 2018 को पेश किया गया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो यहाँ पे नियंत्रक के लिए बताया गया है तो यह यहाँ पे सही है, ये भी यहाँ पे सही रहेगा। तो ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष जो है तो अरविंद पनगड़िया जी थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में बोला है कि राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के नामों की सिफारिश करने वाली समिति में कौन शामिल नहीं है? तो कौन शामिल नहीं है? राज्यपाल इसमें राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित न्याय न्याय अधिकरण के किसी भी निर्णय में व्यथित कोई भी व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय में अपील कितने दिन के भीतर कर सकते हैं? दोस्तों यहाँ पे एनजीटी से क्वेश्चन आया था, ठीक है ना, तो वही यहाँ पे बताया गया है कि कितने भी दिन के भीतर सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? नब्बे दिन के भीतर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य खाद्य आयोग की स्थापना किस कानून के अंतर्गत होती है? तो किस कानून के अंतर्गत होती है? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अनुसार होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2021 में किस पड़ोसी देश ने सेना द्वारा तख्ता पलट दिया? तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? म्यांमार, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो आपने पढ़ा ही होगा, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय जो है तो लुसाने स्विट्जरलैंड पे है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला ने व्यक्तिगत खेल में सर्वप्रथम ओलंपिक पदक जीता है? तो किसने जीता था सर्वप्रथम ओलंपिक पदक? तो इसका राइट आंसर रहेगा Karnam Malleswari. Option number A इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश शासन द्वारा खेल प्रशिक्षकों को प्रदत्त की जाने वाली निम्न में से कौन सा एक पुरस्कार सर्वोच्च पुरस्कार है? तो कौन सा पुरस्कार सर्वोच्च पुरस्कार है? विश्वामित्र पुरस्कार जो है तो सर्वोच्च पुरस्कार है। ऑप्शन नंबर डी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। दोस्तों यहाँ पे मध्य प्रदेश की बात आई है, यदि यहाँ पे इंडिया लेवल की बात होती ना तो वहाँ पे द्रोणाचार्य अवार्ड आता, लेकिन मध्य प्रदेश की बात हुई ना तो मध्य प्रदेश खेल प्रशिक्षकों को हमेशा विश्वामित्र पुरस्कार प्रदान किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युवा एवं कल्याण विभाग द्वारा स्थापित मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी एकेडमी कहाँ पे स्थित है? तो कहाँ पे स्थित है? जबलपुर पे स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोपाल राज्य के मूल संस्थापक कौन थे? तो कौन थे? दोस्त मोहम्मद खान जो है तो भोपाल के संस्थापक थे। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा वीर सिंह देव की राजधानी कहाँ थी? तो कहाँ पे थे? बांधवगढ़ पे थी। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे राइट आंसर रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया था कि मांडू विजय दक्षिण विजय की कुंजी थी, यह कथन किसने कहा था? तो किसने कहा था? अमीर खुसरो ने कहा था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका की खोज किसने की थी? तो भीमबेटका की खोज की थी डॉक्टर विष्णुधर वाकनन ने की थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाने वाली जनजाति कौन सी है? तो कौन सी जनजाति सर्वाधिक पाई जाती है? गोंड जनजाति सर्वाधिक पाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे घास के मैदान दिए गए हैं, आपको बताना है किस देश या फिर महाद्वीप पे स्थित है। तो स्टेबिज घास का मैदान कहाँ पे स्थित है? स्टेबिज घास का मैदान जो है तो रूस पे स्थित है। पैरी का मैदान का, पैरी घास का मैदान कहाँ पे स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका पे स्थित है। वेल्स का मैदान कहाँ पे स्थित है? दक्षिण अफ्रीका पे स्थित है। और डाउन्स का मैदान कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया पे है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सागौन के वन सर्वाधिक पाए जाते हैं? तो कहाँ पे पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में ही पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आपको राष्ट्रीय उद्यान दिए गए हैं और आपको बताना है कि ये कहाँ कहाँ पे हैं। तो अंशी राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक पे है, सही है। बालक्रम राष्ट्रीय उद्यान मेघालय पे है, ये सही है। हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख पे है, ये भी सही है। लेकिन चंदोली राष्ट्रीय उद्यान जो है तो कहाँ पे स्थित है? महाराष्ट्र पे है। लेकिन ऑप्शन पे क्या बताया गया? गुजरात। तो ये जो है तो यहाँ पे गलत रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खनिज पदार्थों का भंडार किसे कहा जाता है? तो बहुत ईजी क्वेश्चन आया था, इसका राइट आंसर रहेगा छोटा नागपुर का पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बोला है कि यहाँ पे अधिकथन दिया गया है और यहाँ पे कारण भी दिया गया है। तो अभिकथन पे क्या बोला है? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश गेहूं उत्पादक राज्य है, ये जो है तो सही है। और आप सभी लोग को पता है कि गेहूं कहाँ के उगता है? जहाँ पे ठंडी ज़्यादा होती है, यानी कि वहाँ का तापमान कहाँ कितना होना चाहिए? दस डिग्री सेंटीग्रेड से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। और वहाँ पे पानी भी अच्छी होनी चाहिए। पानी कितना होना चाहिए? पचहत्तर सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होनी चाहिए, जो कि गेहूँ उत्पादन के लिए उपयुक्त होती है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है और उसका कारण यहाँ पे भी सही है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए पे क्या बोला है? ए एवं बी आर दोनों सही हैं, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मश्री भूरीबाई किसके लिए प्रसिद्ध है? तो पद्मश्री भूरीबाई जो है तो किसके लिए फेमस है? चित्रकारी के लिए फेमस है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलाश सत्यार्थी मध्य प्रदेश के किस जिले से संबंधित हैं? या फिर क्वेश्चन पे क्या बोला है, कैलाश सत्यार्थी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले पे हुआ था? तो कहाँ पे हुआ था? विदिशा पे हुआ था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 750 मेगावाट सोलर पावर प्लांट मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में स्थित है? रीवा जिले पे स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिजोरम में स्थित फंगुपाई राष्ट्रीय उद्यान को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो किस अन्य नाम से जाना जाता है? ब्लू माउंटेन पार्क से जाना जाता है, यानी कि नीला पर्वत उद्यान नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2021 में प्रधानमंत्री जी द्वारा किस शताब्दी समारोह का शुरुआत की गई? तो किस शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई थी? चौरा चौरी शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई थी। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहा। उम्मीद करता हूँ हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि यह वीडियो आपको पसंद आई है ना, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें ताकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो प्रोवाइड करा सकूँ, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का PDF प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से जाके इस वीडियो का PDF प्राप्त कर सकते हैं।